जय स्वामीनारायण दोस्तों, अक्षर प्लांट एंड प्लांटर में आप लोगों का स्वागत है। अभी हम लोग ने ये अभी देखा adenium अपने पास में था ये वाला ऐसा, जिसमें काफ़ी सारी ब्रांचेस हैं, जैसा आप देख ही पा रहे होंगे। ये सिंपल ओबेसम है, मगर ये सारी ब्रांचेस क्या ऊपर की तरफ जा रही हैं और ये इतना क्या सुंदर भी नहीं लग रहा। तो मैंने सोचा इसको अपन ऐसे करें, एक मेथड होता है वायरिंग करने वाला, bonsai में जैसे नॉर्मली अपन वायरिंग करते हैं तो वही मेथड अपन इसमें करके देखें और उससे क्या है इसकी सुंदरता में क्या परिवर्तन आएगा वो अपन आज स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। क्योंकि सिंपली क्या कि ऊपर ऊपर ब्रांचेस जिस हिसाब से ग्रो कर रही हैं तो एक adenium की जैसे खूबसूरती आनी चाहिए, क्योंकि इसका क्यूडेक्स वैसे ठीक है पर इतना मोटा नहीं है कि जैसे एकदम आ, मतलब कॉम्पैक्ट अपन क्यूडेक्स बोल सकें। तो जिस तरीके का इसका शेप है, हमेशा दोस्तों आप जब भी adenium के ऊपर कोई क्रिएटिव काम करते हैं तो उसके सारे अपने को थोड़े से करेक्टर्स देख लेने चाहिए कि उसका क्यूडेक्स किस शेप का है, ब्रांचेस कितनी हैं, किस किस शेप की हैं, और उन सभी का एनालिसिस करते हुए अपने को जो है जो भी अपने को adenium के ऊपर प्रोसेस करना हो उस प्रोसेस को अपन उसके हिसाब से अपन एनालाइज करें। ऐसे नहीं कि आ, कोई adenium के ऊपर अपन कुछ क्रिएटिव काम करें और वो और सा थोड़ा सा लगना लगने लगे बाद में, करने के बाद में। तो ये थोड़ा सा मैंने अभी देखा था घूमते घूमते, मैंने देखा यार इसमें काफ़ी लंबी लंबी हो गई हैं ब्रांचेस, तो इन ब्रांचेस को अपन थोड़ा थोड़ा बैंड करेंगे और बैंड करके अपन देखते हैं कि adenium किस तरीके का बनेगा। तो बैंड करने के लिए दोस्तों अपन क्या कर सकते हैं, या तो आपके पास एल्यूमिनियम वायर हो तो आप एल्यूमिनियम वायर ले सकते हैं और कॉपर वायर हो तो कॉपर वायर ले सकते हैं। और अपन एक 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 करके ब्रांच को आज बैंड करेंगे और बैंड करके इसकी जो खूबसूरती में किस तरीके से क्या परिवर्तन आएगा वो अपन देखेंगे। एक दोस्तों ध्यान रखने वाली बात इसमें क्या है दोस्तों कि जब आप ये बैंड करने वाला प्रोसेस करें तो एक तो एक बहुत जब बारिश अपनी आ रही होती है रेनी सीजन में अपने को नहीं करना है। रेनी सीजन में क्यों नहीं करना है, क्योंकि वो ग्रोइंग फेज़ होता है। ग्रोइंग फेज़ होने से ब्रांचेस को ग्रो करने का अपने को थोड़ी सी पॉसिबिलिटी उसको देनी चाहिए। दूसरा, ये थोड़ी ब्रांचेस क्या होती हैं, पानी ज़्यादा होने की वजह से कई बार कच्ची भी हो जाती हैं। कच्ची होने से क्या है कि जैसे आप बैंड करेंगे तो ब्रांच टूट सकती है। तो अपने को बारिश में ये प्रोसेस नहीं करना और प्रोसेस करने से पहले कम से कम दो तीन दिन पहले अपने को पानी इसमें देना बंद कर देना है, जिससे पौधे की ब्रांचेस थोड़ी नर्म हो जाएँ और नर्म होने की वजह से अपन जो बैंड करेंगे वो आसानी से बैंड हो सके। तो अपन एक एक करके देखते हैं, बैंडिंग करने का प्रोसेस शुरू करते हैं। और अपने को ध्यान रखने वाली क्या बात है कि बैंड किस तरीके से करना है वो भी एक देखने वाली और समझने वाली बात है। ऐसा नहीं कि सभी ब्रांचेस को एक मतलब बैंड सिर्फ सिंपली ऐसे मोड़ देने को ही बैंड करते हैं, उसको अपन देखते हैं क्या क्या प्रोसेस से अपन कैसे बैंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन शुरू करते हैं, अपन इसकी सारी ब्रांचेस को बैंड करेंगे। तो एक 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 करके ब्रांच के ऊपर अपन शुरू करते हैं। सबसे पहले ये अपन ने जैसे कट किया कॉपर वायर को और इस जो ब्रांच है इसके ऊपर अपन घुमा लेंगे।
थोड़े थोड़े हल्के हल्के हाथों से अपने को इसके ऊपर घुमाना है दोस्तों, बहुत जल्दी नहीं करनी है। बहुत जल्दी करने से कई बार क्या होता है कि ब्रांच टूट सकती है आपकी। हल्के हल्के हाथों से अंगूठे के जोर से इस तरीके से घुमाते चलना है और घुमाते घुमाते और लगभग लगभग जो अपन देख पा रहे होंगे आधा से एक इंच के करीब का जो है अपने को ब्रांच में गैप रख लेना है। और इस तरीके से अपन ने जैसे ये घुमा दिए और घुमा करके और इसको अपन फिर नीचे की तरफ बैंड कर देते हैं और बैंड अपने को नीचे की तरफ करके फिर ऊपर की तरफ इसको अपन थोड़ा सा उठा देंगे इस तरीके से, जैसा आप देख पा रहे होंगे। पहले नीचे की तरफ करना है ब्रांच का मुंह और फिर उसको ऊपर की तरफ कर देना है टर्न। ऐसे ही जो है अगली ब्रांच के ऊपर अपन करते हैं। वही जो है ब्रांच से थोड़ा सा बड़ा अपने को वायर कट करना है, बिल्कुल एग्जैक्ट ब्रांच के बराबर नहीं करना है, क्योंकि ब्रांच के बराबर काटने से फिर क्या वो लास्ट पॉइंट तक वो बैंड नहीं हो पाती है। तो दोस्तों अपने को बैंड करते समय क्या ध्यान देना है, अपने को ये भी देखना है। एक तो क्या है कि जब जहाँ वायर ऊपर आ रहा है उस जगह से अपने को इसको बैंड करना है, हर जगह से नहीं कर देना है कि जहाँ से वायर नहीं है वहाँ से अपने को बैंड नहीं करना है। और दूसरा जैसे नीचे की तरफ से भी अपने को ये देखना है कि वायर कहाँ से है। वायर की जगह पे से बैंड कर देने से क्या होता है दोस्तों कि इसमें थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है और ये टूटता नहीं है अपना ब्रांच जो है। आप जहाँ वायर नहीं है वहाँ से अगर बैंड करेंगे तो कई बार ब्रांच जो है वो टूट जाती है। अपने को ये भी ध्यान रखना है कि जो सारी जो ब्रांचेज़ हैं ये एक सिमेट्री में हों। तो दोस्तों इस तरीके से जो है हमने ये सभी ब्रांचेस को बैंड कर लिया है लगभग लगभग। ये कुछ जो हैं छोटे ब्रांचेस हैं जो आप देख पा रहे होंगे अंदर से और ग्रोथ आ रही है, और ये कुछ जो हैं अपन ने और छोड़ दी हैं चार पांच ब्रांचेस। ये किस लिए छोड़ी हैं कि एक सिमेट्री बनी रहे। अपन साड़ियों को नीचे की तरफ मोड़ देंगे तो बीच का हिस्सा खाली खाली दिखने लग जाएगा। तो ये कुछ एक ब्रांचेस अपन ने अपन जो है जिस तरफ ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो, जैसे समझ लीजिए कहीं अपने को खाली खाली लगता है तो उधर से अपन थोड़ा थोड़ा उन ब्रांचेस को शिफ्ट भी कर सकते हैं ऐसे, क्योंकि वायरिंग अपन ने करी है और वायरिंग करने की वजह से जहाँ जहाँ अपने को खाली जगह दिखे वहाँ अपन थोड़ा सा वायर को बैंड करके और अपनी जो ब्रांच है वहाँ पे मूव कर सकते हैं। और ये कुछ एक अपन ने ऊपर रख ली तो ये एक तरीके से पूरा भरा हुआ जो है एक प्लांट की सिमेट्री फॉर्म हो गई है। और जब इसके अंदर समझिए दोस्तों यहाँ से ब्रांचेस और निकलने लगेंगी तो ये काफ़ी काफ़ी जो भरा हुआ और एक कैनोपी जो बहुत सुंदर सी इसकी बन के आ जाएगी। बजाय सीधी सीधी ब्रांचेस के अगर आप इस तरीके से अपने वायर लगा करके थोड़ा थोड़ा सा अगर ब्रांचेस को आप बैंड कर देते हैं तो आपका एक सादा ओबिसम भी काफ़ी सुंदर एक अच्छे प्लांट के अंदर आपको दिखने लगेगा।
तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, बहुत लंबा अपन ने नहीं खींचा है, जो जो एक्चुअल बातें थी आपको वो मैंने जल्दी जल्दी बता दी हैं। फिर भी अपने को अपने को लगता है ना दोस्तों, तो यहाँ पे अपन इनको पिंचिंग कर सकते हैं। जैसे जो लास्ट पॉइंट है, यहाँ से आप पिंचिंग कर सकते हैं। पिंचिंग करने से क्या है कि और ब्रांचिंग इसके अंदर इंट्रोड्यूस हो जाएगी, और और ब्रांचिंग जब बढ़ेगी इसके अंदर तो ये प्लांट एकदम जब भर जाएगा तो और भी इसके अंदर जो ब्रांचेस ज़्यादा होने की वजह से सुंदरता और भी सुंदर हो जाएगा अपना प्लांट। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। अक्षर प्लांट एंड प्लांटर आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।